The biggest director of India ssrajamouli ने अपने अगली फिल्म का टीजर लॉन्च कर दिया है, जिसका नाम होगा madeinindia, जो कि एक बायोपिक होगी first and the greatest film maker of India Dada Saheb Phalke, जिन्होंने 1913 में इंडिया की सबसे पहली movie बनाई थी राजा हरिश्चंद्र, जिसके बाद उन्होंने 27 शॉर्ट फिल्म्स और 90 फुल लेंथ फिल्म बनाई। इंडियन सिनेमा में उनके ग्रेट कंट्रीब्यूशन के लिए ही उन्हें father of the Indian cinema कहा जाता है। फिल्म के स्क्रिप्ट राजामौली को इतनी अच्छी लगी कि वो भावुक हो गए थे और इसीलिए वो इस movie से जुड़े। लेकिन वो इस movie को डायरेक्ट नहीं करेंगे, इसको डायरेक्ट करेंगे NitinKakkar, जिन्होंने मित्रों, जवानी जानेमन और नोटबुक जैसी मूवीज डायरेक्ट की हैं। अगली बात करते हैं shahrukh खान के jawanmovie की, जिसका गदर अब भी बॉक्स ऑफिस पर जारी है और सिर्फ इंडिया में ही नहीं पूरी दुनिया में इस movie को बहुत ही पसंद किया जा रहा है। इंडिया में इसका ग्रॉस कलेक्शन 611 करोड़ पहुंच चुका है और worldwide gross collection 907 crore से भी ज्यादा हो गया है और ये इंडिया की फास्टेस्ट movie बन गई है इतने पैसे कमाने वाली। और इस तरह shahrukh खान बन गए हैं इंडिया के पहले एक्टर जिनकी मूवीज ने एक ही साल में 1000 करोड़ से ज्यादा का कलेक्शन किया है सिर्फ इंडिया में। jawan अब भी थिएटर्स में धमाल मचा रही है और इसमें कोई शक नहीं है वर्ल्ड वाइड 1000 करोड़ पार कर लेगी और पठान से भी ज्यादा पैसे कमाएगी।